गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, सबसे पहले आप सभी को बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस ट्वेल्थ आगे बढ़ने के लिए। अब ट्वेल्थ के बाद हम बात करेंगे आज का वीडियो पे यूजीटी बीकॉम एंट्रेंस के बारे में, इसमें कैसे क्या होगा उसकी पूरी डिटेल इंफॉर्मेशन आज हम इस वीडियो में देंगे। सबसे पहले आप यूजीएटी यानी under graduate admission test BCom entrance की हम बात कर रहे हैं कि जब आप बीकॉम एंट्रेंस की प्रिपरेशन करोगे तो कैसे करोगे, इसका सिलेबस क्या है, मार्किंग स्कीम क्या है, इसकी पूरी डिटेल आज इस वीडियो में आपको मिलेगी। तो आइए सबसे पहले हम देखते हैं कि बीकॉम एंट्रेंस के लिए क्या चीज़ें हमें करनी है। बीकॉम एंट्रेंस का सबसे पहले अगर हम सिलेबस देखें तो सिलेबस दो पार्ट में डिवाइडेड है, एक कॉमर्स सेगमेंट और दूसरा जनरल सेगमेंट। दो पार्ट में डिवाइडेड है हमारा सेगमेंट बीकॉम का एंट्रेंस सिलेबस। पहले पार्ट यानी कॉमर्स में टोटल 120 क्वेश्चंस, टोटल 120 क्वेश्चंस आपको मिलेंगे और जनरल में आपको टोटल 30 क्वेश्चंस मिलेंगे। टोटल आपको 30 क्वेश्चंस मिलेंगे। फर्स्ट पार्ट जो कॉमर्स का पार्ट है, जिसमें आप टोटल कॉमर्स आपके सब्जेक्ट रिलेटेड सिलेबस होगा कॉमर्स का 120 क्वेश्चंस का, और जनरल 30 जिसमें इंक्लूड होगा English, Hindi and general science GS total मिला के। अब इसके बारे में हम आगे और डिटेलिंग पढ़ेंगे कि कॉमर्स के जो 120 क्वेश्चंस हैं और जिनका वेटेज 2 मार्क्स है, जिनका वेटेज 2 मार्क्स ईच क्वेश्चन है, टोटल हमारे बीकॉम एंट्रेंस में 150 क्वेश्चंस आते हैं। टोटल कितने क्वेश्चंस आते हैं? 150 क्वेश्चंस आते हैं, जिसमें से कॉमर्स के 120 और जनरल के 30 मिला के टोटल 150 क्वेश्चंस, और ईच मा-, ईच क्वेश्चंस कैरी 2 मार्क्स, हर क्वेश्चन 2 मार्क्स के हैं, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि कोई नेगेटिव मार्किंग हमारे यूजीएटी के एग्जाम में एयू के नहीं है बीकॉम एंट्रेंस के लिए, नो नेगेटिव मार्किंग, ठीक। तो total 150 questions, each question, each question carry 2 marks, कितने मार्क्स? 2 मार्क्स। तो ये हमारा सिस्टम है। अब आगे हम ये देखते हैं कि ये जो कॉमर्स का सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि आपको अगर UGAT, AU UGAT का बीकॉम एंट्रेंस क्रैक करना है, आपको एयू में एडमिशन लेना है, तो उसके लिए इंपॉर्टेंट चीज क्या है, जो मेन पॉइंट है वो है कॉमर्स। आपको अपना कॉमर्स का सेगमेंट सबसे अच्छा रखना पड़ेगा। अगर आप यहां से ज्यादा से ज्यादा मार्क्स कैरी कर सकते हो तो आपका ईजिली एयू में एडमिशन हो सकता है। ठीक, तो उसके लिए हमें ये जानना पड़ेगा कि इस 120 क्वेश्चन में क्या सिलेबस है, क्या चीज़ें इसमें मिलेंगी, क्या-क्या सब्जेक्ट हमको कवर करना है, इसकी डिटेल बात हम देखेंगे कॉमर्स के 120 क्वेश्चन में। <clears throat> चलिए देखते हैं। चलिए कॉमर्स के अब 120 क्वेश्चन, इसका सिलेबस देखते हैं कि कौन-कौन से टॉपिक हमें कवर करने हैं। सबसे पहले अकाउंट्स, अकाउंट्स के 40 क्वेश्चंस आपको मिलेंगे इस टो-, टोटल 120 में। फिर बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, अब बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन को आपने अलग-अलग नाम से पढ़ा है, जैसे सीबीएसई वाले इसे बिजनेस स्टडीज के नाम से जानते हैं, यूपी बोर्ड वाले बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन बोलते हैं, और आईएससी बोर्ड्स वाले इसे कॉमर्स के नाम से जानते हैं। तो ये इसके टोटल 120 क्वेश्चंस होंगे, ठीक, सॉरी 120 क्वेश्चंस। फिर money and banking, money and banking के टोटल 40 क्वेश्चंस मिलेंगे, दोनों के, मनी के अलग, बैंकिंग के अलग, टोटल मिला के 40 क्वेश्चंस आपको कवर करने हैं कॉमर्स सेगमेंट में 120 में। इंश्योरेंस, इंश्योरेंस के 5 क्वेश्चंस आपको पढ़ने हैं, इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स के 10 क्वेश्चंस और मैनेजमेंट के 5 क्वेश्चन, यानी टोटल ओवरऑल 120 क्वेश्चंस आपको अपने सब्जेक्ट रिलेवेंट यानी कॉमर्स से रिलेटेड क्वेश्चंस मिलते हैं। ये पैटर्न है एयू का, यूजीएटी का एग्जाम का कंडक्ट कराती है जो, तो उसमें अकाउंट्स के 40 क्वेश्चंस आते हैं, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, बिजनेस स्टडीज बोलो या कॉमर्स बोलो उसके 20 क्वेश्चंस, मनी एंड बैंकिंग दोनों मिलाकर 40 क्वेश्चंस आएंगे, इंश्योरेंस के 5, इकोनॉमिक्स के 10 एंड मैनेजमेंट के 5। ये हुआ आपका 120 क्वेश्चन का सेट जो कि कॉमर्स में आपको मिलेगा। चलिए नेक्स्ट जो हमारा 120 के बाद जो जनरल सब्जेक्ट है जिसमें तीन चीजें मिलेंगी, इंग्लिश और हिंदी। सबसे इंपॉर्टेंट चीज इंग्लिश और हिंदी, आपको कोई दोनों में से एक ही ऑप्ट करना है। इंग्लिश मीडियम वाले ज़्यादातर इंग्लिश ऑप्ट करते हैं, हिंदी मीडियम वाले हिंदी के क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इन दोनों में से इनके दोनों के ही 20-20 क्वेश्चंस आपको इसमें से मिलेंगे, करने सिर्फ एक है आपको एग्जाम में। और general studies and affairs, current affairs जो नॉर्मल आता है वो 10 क्वेश्चंस, यानी टोटल 30 क्वेश्चंस इस टॉपिक से, इस पार्ट से आपको करने हैं। आप जिसमें से इंग्लिश हिंदी में से ऑप्शनल है, आप या तो इंग्लिश करोगे या तो हिंदी करोगे या जनरल स्टडीज के आप 10 क्वेश्चन करोगे। तो ये हुआ आपका जनरल पार्ट जो कि ये है।
चलिए अकाउंट्स के सिलेबस में जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, अगर आपको U G T A U का एंट्रेंस निकालना है तो उसमें सबसे इंपॉर्टेंट रोल जो प्ले करता है वो अकाउंट्स है, क्योंकि इसके 40 क्वेश्चंस हैं और उसका सिलेबस भी उतना ही वास्ट है, जिसमें हम क्या-क्या पढ़ेंगे। बेसिक अकाउंट्स जो 11th में आपने पढ़ी थी, जिसमें जर्नल, लेजर, ट्रायल बैलेंस, ठीक, ये। फिर पार्टनरशिप अकाउंट्स जिसमें आपने fundamental, admission, retirement, death, dissolution सब। कंपनी अकाउंट्स, कंपनी अकाउंट्स में शेयर, डिबेंचर, रिडम्पशन के methods, bills of exchange, consignment जो कि सीबीएसई और आईएससी के स्टूडेंट्स ने नहीं पढ़ा हुआ है, ठीक, तो ये एक नया टॉपिक है आपके लिए। जॉइंट वेंचर, ये भी आपके लिए एक नया टॉपिक है। फाइनल अकाउंट्स सभी ने पढ़ा हुआ है। BRS, bank reconciliation statement, depreciation, Indian system, ये भी आप लोग के लिए एक नया टॉपिक है, आप लोगों ने नहीं पढ़ा होगा। Ratio analysis, cash flow, provision and reserve, non profit organisation, इतने टॉपिक्स आपको टोटल 14 टॉपिक्स हैं जो आपको कवर करने होंगे। इनके लिए आपको 40 क्वेश्चन इसमें से आपको मिलने वाले हैं। तो इतना सिलेबस था हमारा अकाउंट्स का। आगे और भी डिटेल इंफॉर्मेशन हम बताते रहेंगे कि आपको बिजनेस में, कॉमर्स में, इंग्लिश में, मनी बैंकिंग, इकोनॉमिक्स, मैनेजमेंट, इन सब्जेक्ट्स में भी क्या-क्या टॉपिक्स हैं, उसके लिए आप हमारे नेक्स्ट वीडियो के लिए देखिएगा। चलिए आज के लिए इतना ही, thank you.